एक माहनायक डॉक्टर वी आरामबेड करके सब ये एपिसोड्स देखें बिलकुल मुफ्त सिर्फ जी फाइपर अभी आप डाउन्डोड करें वो संस्था आपके मोहले में रोशनी के लिए दिये तक नहीं लगाती है और आज ही मैं सब इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि कल ही मेरे साथ एक घटना घटी है तो हम क्या कर सकते हैं? आप मेरी मदद कर सकते हैं देखिए, एक बात है कि मेरे व्यक्तिकत स्वार्थ के लिए भी मैं आप सबसे मदद मांग रहा हूँ क्योंकि मुझे भी पढ़ने के लिए रोशनी की जरूरत है लेकिन बात सिर्फ व्यक्तिकत स्वार्थ की नहीं है हम सबकी है आप सोचिए, आपके मोहले में सरकारी दिये क्यों नहीं है क्या आपको मुझे हक नहीं है रोशनी में रहने का? जिन धन्ना सेठों के पास मिट्टिक के तेल के लिए बहुत सारा पैसा है उनके घ़रों के बाहर, उनके मोहले में सरकार ने बड़ी-घड़ी लाइट खड़ी कर दी है और एक तरफ हम हैं, जिनके पास मिट्टिके तेल के लिए पैसे नहीं होते हैं अमारे बारे में सरकार भी नहीं सूचती है डिया ठांगने का काम, सरकार टई करती है इसमें हम तुम्हारी क्या मदद कर सकते हैं और उस क्रमचाई ने तुम्हारी अरजी फाड़ी है तो फिर से अरजी लिखकर सीरिय दफ्तर में दे आओ वही तो मैं नहीं करना चाहता हूँ न उनके अरजी फाड़ने के बाद मुझे पता चला कि यह लड़ाई सिर्फ मेरी नहीं है मेरी और आपकी है हम सब की है और हम सब को मिलकर यह लड़ाई लड़नी होंगी आप सिर्फ इतना कीजी आप अपने कारह ले में जाकर अपने मोहले में दिया जलाने की बाद कीजी और देखिये वो क्या कहते है अगर उन्होंने मना किया तो उनके उपर दबाव डालिए शर्त रख दीजे उनके सामने कि अगर वो दिया नहीं लगाएंगे तो कल से आप काम पर नहीं जाएंगे लेकिन हमें रोशनी की क्या जबगत है साम तक हम ठक जाते हैं घर आते हैं खाते हैं तो जाते हैं जरूरत आप लोगों को नहीं बल्कि इस भीम्राव को है जरूरत तो इसे है और यह अपनी जरूरत पूरा करने के लिए आप सब को धरने में बैठने के लिए कह रहा है चाल को समझे इसकी बहुत शाते रहेगा बाप कमाता है, भाई कमाता है, पतिनी, पतिनी जूता चपल सिलकर पैसे कमाती है, और ये पढ़ने का ढोंग करता है, ताकि काम करने से बचा जा सके, अभी देखिए, आप सब गो रोशनी का लालच देकर, अपने महले में लाइट लगवाएगा, और फिर पढ़ने का अब बात अलग है कि इन सारे चक्रों में आप लोग अपने नौकरी से हाथ दो बैठेंगे